पूर्वांचल के माफिया डौन मुक्तार अंसारी अब नहीं रहा और इसी के साथ आपराध की एक अध्याय का अंत हो गया है मुक्तार अंसारी का जब भी नाम लिया जाता है तो आम और खास को प्रभावित करने वाली तमाम कहानिया सामने आती हैं लेकिन उत्तर परदेश के एक पुलिस अधिकारी की पूर्व पुलिस अधिकारी की कहानी सबसे ज़्यादा रोचक बताई जाती है दिल्चस बताई जाती है और उसमें कितना दबाव और पतारना थी वो भी निकल कर किया आती है पूर्वूस्टूपै एसपी शेलिए सिंग जी हमारे साथ है जिन्होंने मुक्तार अंसारी पर नकेल कसने की कोशिश की थी और उसके बाद उने ही अपनी वृद्धी को छोड़ना पड़ गया था अपनी नौकरी से इस्तिफा देना पड़ गया था सबसे पहले आप से बात करेंगे मुक्तार अंसारी की डेथ हो चुकी है मौत हो चुकी है बांदा मेडिकल कॉलेज में लमजी वाला क्या प्रक्रण था और आखिरकार ऐसी कौन-कौन सी वजहें रही जो आपको अपनी वर्दी तक चुननी को पूर लमजी का प्रक्रण से 20 सा पहले का है 2004 जनवरी शुरुआत की बात है लगनों के कैंट थाना छेत में सुबह सुबह मुक्तार अंसारी के बीच में आमने सामने से क्रॉस फाइरिंग हुई और पूरी सरकार हेल गया कि राजधानी में इस तरह के वार्दात हो रही तो अन्य जगों पर क्या हालत होंग अज़े यह जमेंदारी देगे कि मैं पूरवांचल में पोस्टेट था वानारस में परवांचल का रहने वाला था तो हुआ कि आप पूरवांचल को समझते हैं नवाफियां को नजदीक से जानते हैं आप इन पर अंकुष लगाई है और सर्विलांस जब इनका में लिया तो मकतार अंसारी एक सेना का भगोडा था बाबुला लिया दो जो आरा राश्टी राइफल जम्मो कश्मीर स भागा था एक लाइट मशिन गण चुरागे भागा था और उसको बेचना चाहता है था मुक्तार अंसारी को मुक्तार अंसारी उससे जब बात करके अपने पर्मिशन से सब कुछ हो रहा था किस टारी में भी लिखा गया इस चीज को और ये हम को मिलनी चाहिए चाहे जो भी कीमत हो एक करोड में तैय हो गया और भी मंगे तो देखे ले ले लेना है जब ये बात मैंने अपने सीनियर राथकारियों को बताया तो सब ने कहा है कि शहल कि अधिम ने जान पर खेल के बिना कैजवल्टी के सब रिकवर किया आम सेमिनिशन पूरा रिकवर हुआ और रिकवर के बाद पोटा चुकी कानून एक्जिस करता था तो पोटा लग गया लोग मुक्तार फमज रहा था कि ये रिकवरी बावुलाल के पास हो ये तो आम से सिंपल है वह दोशी हुआ हम बच गए लेकिन जैसे मीडिया के माध्यम से शाम को ये न्यूज आई कि पोटा लग गया है अब वह घबडा गया पोटा में तो बात करने वाला भी दोशी है और सब हम लोगों ने इंटरसेट किया था एविदेंस एक्ट के तहत कबर था तो मुलाहम ने अधिकारियों को निर्देश दिया विशे सुप से जो बनारस के SSP थे शुष चंजा दी उनको निर्देश दिया कि इस केस को सभाब करो क्योंकि पनारस में ही चावववपूर थाना मी एकेस दर्ज था और मैं उस समय जब इन लोग से अधिकारियों से अधिक को सबस्कार कर रहें तो हमने का देखिए आप लोगों को नहीं कहा तब मैंने काम किया मैंने अपनी तरह से नहीं लिया कि बात भी नहीं करेंगे तुमसे तुमसे फिर मैं क्या कर सकता हूँ नतीजा यह हुआ कि बनारस के जोन के आई जी रेंज डी आई जी एस पी स्टी अप सब का ट्रांसफर आतो रात किया गया हम लोग की यूनिट को क्लोस करके वहां से बुला लिया गया लखनौ और पंदर सर्विस अभी इस बाइस साल और जान पर क्यों खेल ले हो परिवार है तुम्हारा वह बहुत बड़ा माफिया है एडिशन एस्पी पर गोली चला चुगा है तमाम लोगों पर बड़े बड़े प्लेटकर लीडर्स को उसने के डिनाप करके रैंसम लिया तो तो तुम इसम सब्सक्राइब कर रहे तो मुक्तार अंसारी को आप लोग पकड़ने की बाद भी कर रहे थे वह इंसिडेंट क्या था जब मुक्तार आते आते रह गया सब्सक्राइब कर लिया तो बाब लाल से हमने का देखो अभी तो मुक्तार को मालम नहीं रिकवर हो गया तुम लगातार बात कर रहे थे अब उसको बात करके बुलाओ बनारस और वहीं सामने लिन देन में ही सब पकड़ा जाए ताकि वह बच भी नपावे सामने सामने उस या उसमें डील होगा और हम लोग भी पूरी तैयारी से थे मालम था कि पुलिस देखते हो सकता इसके लोग भी कुछ करें हरकत तो हम लोगों ने कहा कि नहीं ठीक है हम देखेंगे उसमें जो करना होगा परिस्टी उस समय जैसी होगी वो किया जाएगा लेकिन लोकल थाने का इन्वाल हो गया था सब वह इंस्पेक्टर जो था हुआ इंचार जैसो उसने वावाही में यहने की बैड इंटेंशन से कि बहुत बड़ा गुड़ वर्क है या लम जी आज तक रिकवर नहीं हुई है तो बहुत बड़ा गुड़ वर्खा उट अट आट अ प्रमोशनल उसने अपने स्सपी को बता दिया बिना मेरी जानकारी के जबकि मैंने मना किया था अब उन्होंने ततकाल ऊपर बता दिया उनकी वाइफ समय नीता सिंग सची थी मुकमंत्री की अब मुकमंत्री तक बात चल गए अब नीचे निरदेश आ गया रात सब लोग तरकाल मुझे बढ़ाई देने लगे मैं चौक गया कि बढ़ाई कि बात का दे रहे हैं अभी तो मैंने बताए नहीं किसी को तब मैं समझ गया बात लिख हो गए और फिर मुक्तार को पता चल गया किसी तरह उसकी मतलब जान बजगे ने तो शैद हो सकता उस समय ही खतम हो अपरादियों के जराइम की दुनिया है उनको खतम की जाए लेकिन स्टीएफ की वो मनुदशा क्या रही होगी जब स्टीएफ को अब मुक्तार के प्रभाव से दबना पड़ा डरना पड़ा या दबाव बनाया गया वो क्या बात देखिए स्टीएफ अपने काम के वज़ स्टीएफ का मनुबल बहुत हाई होता था स्टीएफ का मतलब को मिल गया तो अपराधि कामने लगते थे लेकिन मेरे घाटना के बाद एक मैसेज चला गए अपराधियों में कि सरकार साथ है तो कुछ नहीं हो सकता है और एक बड़ी गिरावट मनुबल जिसको डाउन होना कहते हैं मेरी तो पूरी टीम उस समय रिजाइन करने को एक दम तयार बैठ गई थी मैंने समझाय कि नहीं सब काम नहीं करो समय बदलेगा अभी हम जा रहे हैं जाने दो पबली के बीच में अपनी बात रखेंगे तो निश्यत है उस समय मनुबल बहुत गिरा था और जब मा एपने लिख लिगन रहे हैं तो लोगतम्त पास िम्हरा तो आप समझ गया आपोशते हैं दिनập लाटना किए बिल्कुल में अब हUNG नहीं को रहता है उस्पिटल के नहीं करवाी होता है जो और तमाम लोग के कारोबारी रंगदारी के लिए बाहर जाते थे तो इन सब चीजों का क्या रहता था क्या देखते थे नहीं बिलकुल सही बात है जब हम लोग देख रहे थे पर स्टीफ में तो बनारस में खासकर प्रवांचल पूरा ही दे लिए लोग डर के मारे शौफ नहीं नाम देना उचित नहीं है उनका उनसे मैंने कहा है भई आपने शादी की हम लोग को बताये तक नहीं जब कि इतने क्लोज रहे इंवाइट किया था मैं चुपचा बाहर जाके अगरा में शादी किया कि जिससे लोग जानने पाँ है कि हम लोग संपन है डॉक्टर मेरे रिल इसलिए नहीं करते हैं कि लोगों के निगाह में आजाएं कि रंगदारी मांगने लगेंगे तो यह नौबत थी उस समय आगरी सब्सक्राइब आपके परिवार ने क्या जहला क्या मनुदशा रही और आपकी इस्तिती के बारे में क्या कहेंगी अब लंबा समय गुजर गय कहीं मकान लेने चाहें कि राय का वहां धंका दिया जाता था है कोई हमको देता नहीं था वो सब दौर देखा मैंने फिर मुझे अरेस्ट दो बार किया गया वह भी परिवार ने मेरा देखा जहला जिस थाने में हम अपरादियों को बंद करते थे उसी थाने में हमें लॉक की रास्ते पे थे जो गलत थे आज वो अपनी मौत मर रहे हैं और हम सही थे आज एक सकारात में सोच के साथ एक अच्छा काम अपना कर रहे हैं अधिकारी वर्दी चोड़नी पड़ी मुक्तार अंसारी के खिलाफ जब अपराद कारित करने के बाद कारवाई करने के लिए पहुँचे तो तमाम सरकार जो वरतमान सरकार थी उससे तमाम प्रिशर पड़ा और उसके बाद वर्दी छोड़ करके अपनी रह को जुदा किया लखनों से केमरमेन रजीश तिवारी के साथ रतीश त्रुवेदी श्रेष्ट भारत